मैंने उसे राह रास्त पर लाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की, अपना बिजनेस पार्टनर बनाने का भी कहा, लेकिन अजीब सरफिरा आदमी है, इस पर किसी बात का असर ही ना हुआ, उठकर चला गया। नूर अहमद ने अपनी हतक का दुख पीते हुए बीवी से कहा। हम्म, वो मुतफ़क्किर थी। डॉक्टर ने क्या कहा? कुछ ख़ास बात नहीं, नौरीना को काफ़ी देर समझाता रहा। फिर वो खामोशी से सुनती रही। तुमने सारी बात बता दी थी? हाँ, नौरीना ने खुद ही बताया था कि जावेद शादीशुदा है और एक बच्ची का बाप है। खुद नौरीना ने बताया था? हाँ। तुमने नौरीना से कोई बात की? नहीं। वो उदास ज़रूर है, लेकिन मामले की संजीदगी से नावाकिफ भी नहीं। हम्म, वो कह रही है कि कुछ देर के लिए बाहर जाना चाहती है। कहाँ? शिकागो, आंटी के पास। तुम्हारा क्या ख्याल है? चली जाए तो अच्छा ही है, कुछ बहल ही जाएगी। सूफिया की बेटियां इसकी हम उम्र हैं। ठीक है, जावेद से तो किसी उम्मीद को वाबस्ता करना हिमाकत ही है। मैं तो नौरीना की खातिर उससे बात करने पर आमादा हुआ था, वरना ये निचले मुतवस्सित तबके का आदमी, हमारा इससे मेल ही क्या। वो तो ठीक है, लेकिन ज़रूरत और मजबूरी। नौरीना का वहम ही है, वरना असलम कहाँ और ये लड़का कहाँ। ये तो ना कहें, मुशाहिबत तो इतनी ज़्यादा है कि नज़रअंदाज नहीं की जा सकती। सिर्फ जिस्मानी मुशाहिबत ही देखना है। असलम और जावेद के जहनों में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। कहाँ वो था कि कोई मौका हाथ से खोना जानता ही नहीं था। कहाँ ये साहब के बिज़नेस पार्टनर बनाने की पेशकश भी की तो मुस्तरद कर दी। इसलिए डैडी। अचानक नौरीना कमरे से निकलकर लॉबी में आ गई। मम्मी और डैडी ने चौंक कर इसे देखा। डैडी घबराए कि इनकी सारी बातें इससे सुन ली थीं। नौरीना ने इनके करीब सोफे पर बैठते हुए सोफे की पुश्त पर गर्दन डालकर आंखें बंद करते हुए बात पूरी की। जावेद बिक नहीं सका। इससे इसकी शख्सियत सामने आती है डैडी। वो बहुत ऊंचा, बड़ा अजीम इंसान है। नूर अहमद ने गर्दन मोड़कर बेटी को देखा। कितना दुख और कर्ब था इसके चेहरे पर। दिल में हुक सी उठी। एक ही बच्ची थी, रोग ही रोग पाले थे इस इकलौती नाजुक सी बच्ची ने। मम्मी ने नूर अहमद को आंख से इशारा किया। वो इनकी बात समझते हुए नौरीना के सर पर हाथ फेरने लगे। फिर इसका सर बड़े प्यार से अपनी छाती से लगा लिया। नौरीना, तुम बाहर जाना चाह रही हो? जी डैडी, इसने इनसे अलग होते हुए कहा। चंद माह के लिए आंटी के पास चली जाऊं तो? तुम्हारी खुशी, मैं जल्द ही बंदोबस्त करूंगा। शायद वहां जाकर तुम्हारी तबीयत बहल जाए।
तबीयत की बात छोड़ें डैडी। इसने एक आह भरकर मुस्कुराने की कोशिश की और मम्मी और डैडी दोनों ही अफसुर्दा हो गए। वो उठ खड़ी हुई। कहाँ? अपने कमरे में। यहीं बैठो, कुछ बातें करो। कमरे में अकेली बैठी रहती हो और कुछ नहीं तो शिकागो का प्रोग्राम ही बनाओ। डैडी की बात पर वो हंसती। चंद लम्हे मुस्कुराती रही, फिर बारी बारी माँ और बाप को देखकर बोली, आप शायद मुझे जहनी मरीज़ा समझते हैं। आपको खदशा है कि कहीं मेरा नर्वस ब्रेकडाउन ना हो जाए। दोनों खसियाने से हो गए। वो बड़े बड़े शीशों की दीवार से बाहर देखते हुए बोली, फ़िक्र ना किया करें, ऐसा नहीं होगा। मैंने दुखों से समझौता कर लिया है। मम्मी की आंखें डबडबा गईं। डैडी ने एक निगाह दर्द इस पर डाली। इस लम्हे वो अपने आप को कितना बेबस मजबूर लगे। करोड़ों के मालिक थे, दुनिया जहां की आसाइश हासिल कर सकते थे, लेकिन लेकिन अपनी बेटी के सुख खरीदने पर कादिर नहीं थे। इसके चेहरे पर खुशियों के फूल खिलाने से कासिर थे। मुसर्रतों के लम्हे पकड़कर इसकी झोली में ना भर सकते थे। डैडी, वो बोली, जो सरतापा यास और महरूमी की तस्वीर थी। जी। डैडी, आप आइंदा जावेद से कुछ ना कहिएगा। वो अपनी बीवी और बच्ची से टूट कर मोहब्बत करता है। वो बहुत ऊंचा इंसान है। इसने आपकी पेशकश को ठुकरा कर अपने मजबूत किरदार का मुजाहरा किया है। मैं मैं इस बात की तारीफ़ करूँगी। काश काश इसकी आवाज़ उभर आई और वो तेज़ तेज़ कदम उठाकर अपने कमरे में चली गई। मम्मी और डैडी ने ठंडी आह भरकर एक दूसरे को देखा। इनके बस में कुछ नहीं था। नौरीना का काश काश कहना इसके दिली दुख और दर्द का खुला इजहार था। फिर वो रो देने को भी थी। माँ बाप का कलेजा कटने लगा। इसे बहुत जल्द बाहर भिजवा दें। मम्मी ने आंखें रुमाल के कोने से साफ करते हुए कहा, हम्म, मैं भी यही सोच रहा हूँ। इन्हीं हालात में घिरी रही तो इसी तरह हो जाएगी। एक ही वारदात बार बार टूट रही है इस पर। हम बेबस हैं। काश जावेद मान जाता। हम भी अपनी बच्ची के चेहरे पर खुशियों के पर तो देखते। मैंने बहुत कुछ कहा। मेरा ख्याल था वो गरीब है, इतनी बड़ी ऑफ़र को नहीं ठुकराएगा। लेकिन वैसे कहा उसने ठीक ही है। हम सिर्फ अपनी बच्ची की झोली खुशियों से भरना चाहते हैं। ये कब सोचते हैं कि ऐसा करने से इसकी बच्ची खुशियों से महरूम हो जाएगी। एक औरत अपने सुहाग से। हमने कौन सा बीवी बच्ची को छोड़ देने का कहा था? लोग दो दो छोड़ तीन तीन चार चार बीवियों से भी तो निभा करते हैं। जुल्म ही होता है। मम्मी और डैडी इस मौजू पर बातें करते हुए अपनी अपनी ज़ात के हिसार से निकल आए थे। जावेद का अमल इनके लिए भी एक मिसाल था और इसे क्रेडिट देना ही पड़ रहा था, जैसे नौरीना ने दिया था।
जावेद की हालत पागलों की सी थी। बच्ची का गोश्त और चर्बी पिघल पिघल कर नायलॉन के फ्रॉक में चिमट गया था। बाजू की तो हड्डी भी नज़र आती थी। गली मोहल्ले के लोगों ने आकर बच्ची पर कंबल डाला था। आग बुझाई थी, जलते पटाखों को बमुश्किल बुझाया था और यही लोग बेबी को तांगे में डालकर अस्पताल ले गए थे। शब बारात की छुट्टी थी, बड़ी मुश्किल से इमरजेंसी वार्ड में बेबी को पहुंचाया गया। यूँ भी गरीब लोग थे, बड़े डॉक्टरों तक रसाई न थी और केस भी इतना सीरियस था, एडमिशन ज़रूरी थी। मोहल्ले का एक पढ़ा लिखा नौजवान पेश पेश था। इसने हिम्मत और जुर्रत का मुजाहरा किया तो बेबी को एडमिट कर लिया गया। बेबी इस बुरी तरह झुलसी थी कि जान के लाले पड़ गए थे। नायलॉन जलकर गोश्त और चर्बी में धंस गई थी। दायां हिस्सा तो बिल्कुल ही जल गया था, चेहरा भी झुलस गया था और खूबसूरत घुंघरियाले बाल भी जल गए थे। कहते हैं, मुसीबत आए तो अकेली नहीं आती। इसके जलों में बहुत सी आफतादें भी होती हैं। जावेद के साथ भी ऐसा ही हुआ। बेबी चार घंटे ऑपरेशन थिएटर में रहने के बाद पट्टियों से जकड़ी वार्ड में लाई गई कि फाखरा को ऑपरेशन थिएटर में पहुंचाना ज़रूरी हो गया। रात इसने बेबी को जलते देखा तो बदहवासी और घबराहट में चारपाई से सहन में कूद कर उतरी। अचानक सदमा आन पड़ा। ब्लीडिंग तो रात से ही शुरू हो गई थी। सुबह होते तलक वो मौत की दहलीज तक जा पहुँची। मोहल्लेदारों ही ने जावेद की बहनों भाइयों को इत्तला दी। सब आ पहुँचे। फाखरा को भी अस्पताल दाखिल करवा दिया गया, जहाँ उसका डीएनसी हुआ। फाखरा का बड़ा ख़तरनाक ऑपरेशन था। दो दिन तो वो भी मौत हयात की कश्मकश में मुब्तला रही। सात आठ माह बाद आने वाला साहबजादा, जो जावेद की खुशियों और फाखरा की उम्मीदों का मरकज़ बनने वाला था, मारज वजूद में आने से पहले ही चल बसा। जावेद की हालत पागलों जैसी ना होती तो और क्या होता। कभी बच्ची के पास दौड़ता और कभी फाखरा को देखता। कितनी हसीन, कैसी प्यारी दुनिया पल भर में उजड़ गई थी। कई दिन तो वाकई वो होशो हवास से बेगाना हो गया। घर की खबर थी न बाहर की। अस्पताल के तवील और ठंडे बरामदे में सारी सारी रात बेचैनी से टहल टहल कर गुजार देता। दिन भर इसी तरह गुजरता। वो तो चंद दिनों के लिए बहनें और भाभियाँ आ गई थीं। कोई घर पे रहती, कोई अस्पताल में। भाई भी काम से छुट्टी होने पर चक्कर लगा जाते। ये भी फाखरा का इखलाक था जो इन सबसे बनाकर रखी थी और आज इस मुसीबत के मौके पर काम आ रहे थे। अफरा तफरी के दिन गुजर गए। जावेद के जहन ने आफ्ताब से किसी हद तक समझौता कर लिया। हकीकत से फरार नहीं हो सकता। होनी हो चुकी थी, अब फाखरा भी ठीक थी। गो बेतहाशा खून ज़ाया होने के बाद बेहद कमज़ोर हो गई थी और बच्ची का ज़िंदा दुख कलेजे में तीर की तरह उतरा हुआ था। फिर भी अब पहले की निस्बत बेहतर थी। यूँ भी रिश्तेदार कब तक बैठे रहते, कौन ड्यूटियाँ देता। बेबी तो शायद महीनों पर पड़ गई थी। जले के ज़ख्म इतनी जल्दी भरते थोड़ा ही हैं।
अस्पताल में रहना, दवाइयों का खर्चा, स्पेशलिस्ट की फ़ीस और दीगर ज़रूरियात। जाने इतने दिनों किस किस ने पैसा दिया था और किस किस ने खर्च किया था। जावेद ज़रा संभला तो इन बातों का ख्याल आया। जल्दी में मोहल्लेदारों ने ये ना सोचा था कि बेबी को किसी ऐसे अस्पताल में दाखिल करवाएँ जहाँ खैराती वार्ड भी हो और इतनी लंबी बीमारी के इलाज के लिए कुछ ना कुछ अस्पताल ही से मदद मिल जाए। लेकिन इस वक्त कुछ सोचने का मौका थोड़ा ही था। यही प्राइवेट अस्पताल करीब था, वहीं बेबी को ले गए। जान की पड़ी थी, पैसे का इस वक्त कौन सोचता। फाखरा को भी इसी अस्पताल में लाना पड़ा था। अब जो अखराजात का अंदाज़ा लगा तो जावेद कांप गया। इतना खर्चा कहाँ से आएगा? बात सैकड़ों नहीं, हज़ारों में पहुँच रही थी। इंजेक्शन और दवाइयाँ ही जो लाई गई थी और जो अभी लाई जानी थी, जावेद के हवास गुम कर देने वाली थी। लेकिन इस अफ्ताब से भी निपटना ही था। कुछ पैसे बैंक में थे, वो निकलवाए। जिस जिसने खर्च किया था, उसका कर्जा चुकाया। रिश्तेदारों ने सबसे पहले अपनी अपनी रकम वसूल की। दिन गुजरने लगे। जावेद, जिसने इस्तीफ़ा देकर नई मुलाजमत ढूँढने का अहद कर लिया था, यूँ जकड़ा गया कि जाए रफ्तन न पाए मानदन। कई दिन तो ऑफिस ही न जा सका और ना ही छुट्टी की दरख्वास्त भेज सका। वो तो भला हुआ अरशद का खुद ही छुट्टी की दरख्वास्त टाइप करके ले आया और जावेद के दस्तखत करवाने अस्पताल ही आ गया। अपने इस पुरखुलूस दोस्त को बड़ी तसल्ली और तशफ़ी देने के बाद बोला, जावेद मुझे अपना भाई समझो, पैसे की ज़रूरत हो तो फ़ौरन बता देना। मेरे पास नकद तो शायद ज़्यादा ना हो, मेरी बीवी के पास थोड़ा सा जेवर है, मैं बेचकर तुम्हें पैसा ला दूंगा। इस सच्चे जज्बात में लिपटी पेशकश पर जावेद की आंखें भर आईं। वो आहिस्तगी से बोला, शायद किसी वक्त तुम्हें भी तकलीफ़ देना पड़े। फ़िलहाल मैं भी जेवर बेच रहा हूँ। फ़ाखरा के पास दो तीन तोले सोना है। जेवर भी बिक गया और फ़ाखरा के शौक़ से ख़रीदे हुए सेकंड हैंड सोफ़े और कुर्सियों की बारी भी आ गई। सारा पैसा प्राइवेट अस्पताल की नज़र होने लगा। बेबी के चेहरे के ज़ख्म कुछ मंदमल हो रहे थे। अब पट्टी खुली थी। फ़ाखरा तो बच्ची का चेहरा देखकर अपनी चीखें ज़ब्त ना कर सकी। इतना प्यारा और मासूम फूल सा चेहरा इतना भयानक हो गया था। जावेद भी चीख उठा। इसने दीवार से अपना सर टकरा टकरा कर वो दीवारों की तरह आहो बका की। बेबी जो ताज़ा खिले हुए फूल की मानिंद थी, अब इतनी भयानक और खौफनाक नज़र आ रही थी। अभी तो सिर्फ चेहरे की पट्टियां खुली थी, दायां हिस्सा तो अभी तक पट्टियों की लपेट में था। बेबी का जिस्म नीम दायरे की सूरत इख्तियार कर गया था। दाईं तरफ का गोश्त जलने से सुकड़ कर इकट्ठा हो गया था। चेहरा भयानक होना या जिस्म का नीम दायरे की सूरत इख्तियार करना अपनी जगह अजियत दर था। असली अजियत तो बेबी की चीखों से होती थी। नीम दायरे ऐसा जिस्म।
ज़रा सी हरकत पर भी इतनी तकलीफ़ पहुंचाता है कि बेचारी बच्ची चीख चीख कर रोने लगती। बड़े दिनों बाद आए हो। सर मैं छुट्टी पर हूँ। हाँ मुझे चंद दिन हुए अशफाक साहब ने बताया था। शायद तुम्हारी बच्ची बीमार है। एक सिसकी जावेद के हलक में अटक गई। बैठ जाओ। नूर अहमद ने सर्द मोहरी से कहा। वो शानदार ऑफ़िस टेबल की दूसरी तरफ़ रखी, काली रैगजीन वाली फॉर्म की कुर्सी पर बैठ गया। नूर अहमद पाइप का कश लेकर रिवॉल्विंग चेयर पर इधर उधर हौले हौले हिलते हुए जावेद की तरफ़ देखने लगे। जावेद, जो खुद भी बरसों का बीमार नज़र आता था, शेव भी नहीं की हुई थी और बगैर शेव के चेहरे पर जर्दी खंडी हुई थी। इसके लब खुश्क थे और आँखों में खिंचाव सा महसूस हो रहा था। इसने लिबास भी बेतरतीब सा पहन रखा था। अरशद से नूर अहमद को बच्ची के जलने और जावेद के माली खस्ता हाली की खबर मिल चुकी थी। जावेद का हुलिया भी इसकी ज़रूरतमंदी का ऐलान कर रहा था। नूर अहमद जान गए थे कि वो मजबूर होकर इनके पास आया है, लेकिन इन्हें इसकी हालत पर रहम नहीं आया, बल्कि गुस्सा आ गया। दिल ही दिल में इसे कोसने लगे। नामाकूल आदमी, अपनी गर्ज है तो भागा चला आया है। हूँ, ये लोग मुँह लगाने के काबिल ही नहीं होते। ये एक खुद पसंद सरमायादार की सोच थी। सर, जावेद कदरे तामुल के बाद रूहानसी आवाज़ में बोला, यस। पाइप का गश लेते हुए वो तमस्खर से मुस्कुराए। वो चुप रहा। नूर अहमद खुद ही बोले, तनख्वाह लेने आए हो? सर, तनख्वाह मैं ले गया था। अब क्या चाहते हो? सर, मेरे माली हालत बहुत ख़राब है। बच्ची हॉस्पिटल में है, पैसे की ज़रूरत है। क्या चाहते हो? कुछ एडवांस। इसने जेब से एक दरख्वास्त निकाली और इसके सामने रख दी। इतना पैसा? यस सर। क्या करोगे? सर, हॉस्पिटल के बिल जमा करवाने हैं। डॉक्टरों की फ़ीस भी देना है। और लेकिन मैं इतनी बड़ी रकम रिकमेंड नहीं करूँगा। सर, वो सिसक उठा। फिर मिन्नत ज़ारी के अंदाज में बोला, मैं बहुत सख्त परेशान हूँ सर। मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता। थोड़ा सा कर्ज ही दे दें। मुझे बिल अदा करने हैं सर, प्लीज़। नूर अहमद दिल कड़ा के गए। वो रूहानसी गेलोगेर और आँसू भरी आवाज़ में इल्तजाए करने लगा। एक बार तो इसने हाथ भी बाँध दिए। सर, आपका एहसान उम्र भर नहीं भूलूँगा। नूर अहमद ने हकारत से कहका लगाया। फिर बोले, बच्ची तकलीफ़ में है ना तुम्हारी? हाँ सर, इसकी तकलीफ़ देखी नहीं जा सकती। नूर अहमद कुछ उदास हो गए। हाँ इनकी तकलीफ़ देखी नहीं जाती। इनकी तकलीफ़ दूर करने के लिए बाप जलील भी होते हैं, ख्वार भी।
जावेद ने फटी फटी निगाहों से इन्हें देखा। वो बेहद मुस्तरब थे। मायूस होकर वो उठ खड़ा हुआ। जावेद समझ गया था कि वो इससे बदला ले रहे हैं। ठहरो, नूर अहमद ने कहा। जावेद रुक गया। नूर अहमद चंद सानिये से देखते रहे, कुछ सोचा, फिर पेन उठाकर रिकमेंड कर दिया। पाँच हज़ार की फौरी अदायगी पर दस्तखत कर दिए। जावेद एहसान मंदी से झुक गया। इसकी खिंची खिंची आंखें डबडबा गईं। इसके जाने के बाद नूर अहमद ऑफिस में ना बैठ सके। तबीयत बेतरह उदास हो गई थी। जावेद पर रहम ना खाना चाहते थे, लेकिन इसकी मदद कर दी। फिर सेक्रेटरी को बुलाकर हिदायत करने लगे। इसके बाद उठे और ऑफिस से बाहर आ गए। बाज़ारों में बेमकसद घूमने फिरने के बाद वो घर पहुँचे तो मम्मी दरवाजे में ही मिल गईं। आज नौरीना का ख़त आया था। वो दरवाजे में खड़ी खड़ी पढ़ रही थी। आप अभी गए और आ भी गए, नौरीना की मम्मी ने कहा। मैं जानता था मेरी बेटी का ख़त आया होगा। क्या लिखती है? वो बोले। आपको कैसे पता चला कि नौरीना का ख़त है? एक प्यार करने वाले दिल को अहलाम हो जाता है। ओहो, क्या लिखती है? मैं पढ़ लूँ, फिर आप पढ़ लीजिएगा। नूर अहमद अंदर चले गए। लाबी के अगबी शीशे की दीवार से बैरूनी चमन की बहार नज़र आ रही थी। खूब फूल खिले थे, सब्ज़ा निखरा हुआ था और जर्दी माइल सुनहरी धूप सरशारी की कैफियत में इन पर उतर रही थी। बाहर पर बाहर आई हुई थी। नूर अहमद सोफे पर गिरने की अंदाज में बैठ गए। नौरीना की मम्मी ख़त लेकर आ गईं। इनके चेहरे पर मुसर्रत के आसार थे। नौरीना का ख़त मुख्तसर सा था, लेकिन पुरउम्मीद था। वो आंटी और उनकी बेटियों के साथ खुश थी। वहाँ कई लोगों से मिल चुकी थी और दो माह में वहाँ के लोगों को करीब से देखकर जो महसूस किया था, मुख्तसरन उसका हाल लिखा था। नूर अहमद ने ख़त पढ़कर सुकून से सांस लिया। चाय या कॉफ़ी? नौरीना की मम्मी ने पूछा। कुछ मिल जाए। इसने मुलाजिम को आवाज़ दी और चाय बनाकर लाने को कहा। मौसम बहुत खूबसूरत हो गया है, वो बोली। चीज़ें हम हमेशा अपने अंदर के हवाले से देखते हैं। बेटी का ख़त पाकर खुश हूँ तो सारा जहां खुश नज़र आ रहा है। ये बात तो है, लेकिन इस जहां में दुख भी बहुत हैं। इन दुखों का हम खुद एक हिस्सा हैं। शायद हमारा दुख दूसरों के मुकाबले में कुछ कम ही है। नूर अहमद जावेद की हालत देखकर बड़े मुतासर हुए थे। वो बीवी को इसके मुतालिक बताने लगे। ओहो, बच्ची का तो वो दीवाना था। वो हंसने के बाद बोली, इसीलिए ये हालत बना रखी थी ना। पैसे भी तो नहीं थे उसके पास। बच्ची ठीक हो जाएगी? पता नहीं, अशफाक साहब तो बता रहे थे कि बच्ची माजूर हो गई है, जिस्म नीम दायरे की सूरत इख्तियार कर गया है। बैठ सकती है ना सीधी लेट सकती है। ओ हो हो, वो बता रहे थे कि डॉक्टर कहते हैं ज़ख्म ठीक हो भी गए तो जिस्म ठीक नहीं होगा, बच्ची शायद खुद चल फिर ना सके। तौबा तौबा, जावेद तो बिल्कुल पागल हो रहा है। तुम इसे देखो तो पहचान ना सको। मुझे इससे कोई हमदर्दी नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये सब कुछ सुनकर जी चाहता है बच्ची को देखने ज़रूर जाएं। चले जाएंगे किसी दिन, अभी तो वो हॉस्पिटल ही में है। दोनों बातें करने लगे। मुझे आज जावेद पर गुस्सा भी बहुत आया और तर्स भी। क्यों? वो कुछ लोन लेने आया था, दे दिया। हाँ, सिर्फ उस बच्ची की खातिर जिसे एक बाप टूट कर प्यार करता है। नौरीना की मम्मी ने एक गहरी सांस ली और बोली, आपने अच्छा किया। महीनों हॉस्पिटल के अखराजात उठाने की इसकी हिम्मत कहाँ। नूर अहमद खला में देखते हुए न जाने क्या सोचने लगे। मुलाजिम चाय ट्रॉली में रखकर ले आया। नौरीना की मम्मी अपने और नूर अहमद के लिए चाय बनाने लगी।